Hello everyone, this is Shamshad here. I hope आप लोग सब बहुत बढ़िया होंगे और बहुत बढ़िया से आप लोग Digital Electronics पढ़ रहे होंगे। आज हम लोग जो थ्योरम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Boolean Algebraic theorem. इस पूरे पेज में एक सिंगल पेज है जिसमें मैंने सारे Boolean algebra को कलेक्ट किया है और जितने भी लॉजिकल एक्सप्रेशन में यूज होते हैं Boolean theorum उसको मैंने एक पेज में कलेक्ट किया है। टोटल 23 थ्योरम है जिसको मैं आज आपके सामने डिस्कस करूंगा। ये सारे थ्योरम ऐसे हैं जिससे डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आता है। जैसे डिप्लोमा का अगर आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठाकर देखेंगे तो इसमें से बहुत सारा थ्योरम डायरेक्ट आपके ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है। और इसके अलावा बीटेक के ऑब्जेक्टिव, बीटेक का Digital Electronics का क्वेश्चन देखेंगे तो उसमें भी आता है। गेट, इवन गेट के एग्जाम में कई बार इसमें थ्योरम में से डायरेक्ट सवाल पूछा गया है प्रीवियस ईयर में, अभी रिसेंटली नहीं बल्कि 2000, 2000, 2000 से लेकर 2006 के बीच में इस तरह का क्वेश्चन डायरेक्ट से पूछा गया है। तो आपको ये थ्योरम मैं आज समझाऊंगा कि कैसे ये थ्योरम वर्क करता है और कैसे इसका यूज डायरेक्ट Digital Electronics में होता है। अगर ये थ्योरम आप अच्छे से समझ जाएंगे तो ये आपको एक बेनिफिशियल ये होगा कि आप जब इसके बाद के मैप पढ़ेंगे तो के मैप में इस सारे थ्योरम का यूज होगा। वहां पे मैक्सिमम मतलब मेनली जो मेन मेन थ्योरम है उसका यूज आप के मैप में भी करेंगे और के मैप में जब इसको यूज करेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा के मैप। ओके, तो के मैप समझने के लिए भी ये थ्योरम बहुत जरूरी है। तो सबसे पहला मैं एक पेज पे बारी बारी से लिखता जाऊंगा और उसके बाद इसको समझाता जाऊंगा। तो शुरू में जो एक से एट, वन टू एट जो देख रहे हैं वो सारा बेसिक थ्योरम है, वो सारा मेनली बेस्ड है बाइनरी नंबर सिस्टम पे। बाइनरी नंबर सिस्टम क्या होता है, हम लोगों ने पढ़ा इससे पहले कि बाइनरी नंबर सिस्टम में क्या होता है, दो ही डेट होता है, या तो जीरो या तो वन। तो अगर जीरो या वन हम रखेंगे तो इसको हम वेरीफाई करेंगे क्या ए प्लस जीरो करने पे ए आता है। तो ये क्या है कि हम रख के इसमें बारी बारी से देखेंगे। जैसे ए प्लस जीरो के बारे में कहा जा रहा है तो ए क्या हो सकता है बाइनरी नंबर सिस्टम में, या तो ये जीरो होगा या ये वन होगा। ओके, मान लीजिए सपोज ये वन है तो क्या हो जाएगा वन प्लस जीरो, और गेट में वन प्लस जीरो क्या होता है, पढ़ा हम लोग कि वन होता है। वन मीन्स क्या, ए होगा, यानी ए का वैल्यू अगर ए का वैल्यू आप वन रखे हुए तो यहाँ वन आ रहा है, मतलब ए आ रहा है। ओके, अगर ए का वैल्यू आप जीरो रख के चलें तो क्या हो जाएगा zero plus zero that is zero. फिर से आप देखा क्या ए का वैल्यू आप यहाँ पे क्या रखे चले, जीरो रखे चलते हैं, यानी आप ए का वैल्यू चाहे जीरो रखें चाहे वन, जब भी ए प्लस जीरो करेंगे वो किसके बराबर होगा, ए के बराबर होगा। तो ये पहला थ्योरम है यहाँ पे। ओके, बेसिक थ्योरम, ये तो एकदम बेसिक है, ये सब मतलब बाइनरी नंबर रखिए, वन जीरो रखिए और अपने आप आप वेरीफाई कर सकते हैं कि ये थ्योरम सही है या नहीं है। दूसरा एंड गेट पे बेस्ड है कि ए इंटू वन क्या होगा, वो भी ए होगा। तो इसमें भी क्या है कि ए की जगह पे आप यही ना वेरिएबल है, तो ए की जगह पे आप क्या रख सकते हैं, जीरो और वन। इसको तो ये फिक्स है लेकिन ये वेरिएबल है, ये चेंज हो सकता है, तो इसका दो ही वैल्यू हो सकता है बाइनरी में, जीरो या वन। तो हम रख के देखेंगे ये क्या हो जाएगा, जीरो इंटू वन कितना हो जाएगा, जीरो, यानी ए का वैल्यू आप जीरो रखा तो यहाँ जीरो आ गया, यानी ए आया। और अगर आप वन रख रहे हैं तो वन इंटू वन कितना हो जाएगा, ये भी क्या होगा, वन आएगा। तो वन इंटू वन भी वन आ रहा है, जीरो इंटू वन भी क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। यानी जो भी ए का वैल्यू आप रख रहे हैं, यहाँ पे ए का ये वैल्यू यही है, जो भी रख रहे हैं वही यहाँ आउटपुट में आ रहा है। तो ए इंटू वन क्या हो जाएगा यहाँ पे, वो भी क्या हो जाएगा, ए ही हो जाएगा। तो ये सिंपली एंड और गेट बेस्ड है। जैसे एंड और लॉजिक जो मैंने आज शुरू में ही पहले ही अपने लेक्चर में पढ़ाया आपको कि एंड गेट और गेट कैसे काम करता है, अगर उसका आपको ट्रूथ टेबल याद है तो ये सारा आपके लिए एकदम बेसिक है।
ठीक है, एकदम इजी है। तो शुरू का कोई भी आप वेरीफाई करेंगे आसान हो जाएगा। जो आपका काम का है थ्योरम वो ये है, ओके, ये है, ये दोनों काम का सबसे ज्यादा थ्योरम है क्योंकि ये बहुत ज्यादा यूज होगा। कहाँ यूज होगा, ये भी के मैप में बहुत ज्यादा दिखाई देगा। जैसे A plus A bar equal to one, ये A plus A bar equal to one कैसे होता है, इसमें भी आप कोई भी वैल्यू रख के देखें, ए का वैल्यू जीरो रखें सपोज, तो ए बार कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और जीरो प्लस वन कितना हो जाएगा आपका, सिमिलरली वन हो जाएगा। यानी आप ए का वैल्यू चाहे जीरो रखें, आप वन रख के देखते हैं, ए का वैल्यू अगर आप वन रखेंगे तो ए बार कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आप फिर से ए प्लस ए बार करेंगे तो कितना हो जाएगा, one plus zero, that is कितना, वन। यानी ए का वैल्यू चाहे आप जीरो रखें, ए का वैल्यू चाहे वन रखें, हर हाल में आपका आउटपुट क्या आ रहा है, वन आ रहा है। इसीलिए ये एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है आपके लिए कि ए प्लस ए बार क्या होता है, वो वन होता है। ओके, सिमिलरली अगर हम एंड, एंड ऑपरेशन करें, ए इंटू ए बार करें तो क्या हो जाएगा, वो जीरो हो जाएगा। यही ध्यान रखना है कि जब प्लस में होता है तो क्या हो जाता है, ए प्लस ए बार वन होता है, जबकि ए इंटू ए बार क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। रख के देखें हम लोग ये जीरो होता है कि नहीं होता है। तो ए का वैल्यू अगर आप वन रखेंगे तो ए बार कितना हो जाएगा, फिर से जीरो। तो ये करेंगे वन इंटू जीरो कितना हो जाएगा, जीरो। सिमिलरली अगर ए का वैल्यू आप क्या रखें, जीरो रख लें, तो ए बार का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा। और फिर आप जब मल्टीप्लाई करेंगे जीरो इंटू वन कितना हो जाएगा, जीरो। यानी हर हाल में ए का वैल्यू चाहे आप कुछ रखें, वन रखें चाहे जीरो रखें, आउटपुट क्या आ रहा है आपका, जीरो आ रहा है। इसीलिए कहा जाता है कि ए इंटू ए बार जब भी आप रखेंगे तो वैल्यू क्या आएगा आपका, जीरो आएगा। तो थ्योरम ये कहता है कि ए इंटू ए बार जो है थ्योरम वो क्या कहता है कि जीरो देगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं इसके A into A, A into A तो बेसिक है, आप रख के अपने से खुद से करके देख सकते हैं कि ए इंटू ए वन रखेंगे तो वन ही आएगा, जीरो रखेंगे तो जीरो ही आएगा, ये तो कुछ दिक्कत है नहीं। यानी अगर ऐसा हो जाए A into A into A into A N तक चला जाए, यानी काफी लंबा बीस पच्चीस ए को मल्टीप्लाई कर दिया, तब क्या होगा आउटपुट, तब भी यही आएगा, क्योंकि वन को आप बीस बार मल्टीप्लाई कीजिए, आप सौ बार मल्टीप्लाई कीजिए, कितनी बार कीजिए क्या आएगा, वन ही आएगा। जीरो को अगर मल्टीप्लाई कीजिए सौ बार तब भी क्या होगा, जीरो ही होगा। तो ए को उसी तरह से कितनी बार मल्टीप्लाई करें ए ही होगा, ये ना कि A into A A square कर दीजिएगा, ऐसा नहीं है। ये नंबर सिस्टम बाइनरी के फॉर्म में होता है, वन जीरो इस फॉर्म में। ओके, आगे देखिए ये नाइन टेन जो लिखा है ये डिस्ट्रीब्यूटिव थ्योरम है, डिस्ट्रीब्यूटिव थ्योरम, ठीक है। इस ये थ्योरम और जितना मैंने रेड से मार्क करके रखा है, consensus theorem, De Morgan's theorem और commutative law, और लास्ट में पढ़ेंगे हम लोग Associative law, ये चार पांच लॉ जो है ये Digital Electronics का समझिए कि बेस है। जब भी आपको कोई भी Boolean expression सॉल्व करने के लिए दिया जाएगा तो Boolean expression को दो तरह से सॉल्व किया जाता है, दो तरह से Minimize किया जाता है, या तो के मैप को यूज करके Minimize किया जाता है, या Boolean algebra theorem जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं Boolean algebra theorem, इसको यूज करके Minimize किया जाता है। तो ये जब भी हम पढ़ेंगे Boolean algebra theorem को यूज करके Minimize करने का, तो ये सारा लॉ जो पढ़ रहे हैं यहाँ पे यही यूज होगा। इसी लॉ की हेल्प से हम लोग उस थ्योरम को मतलब किसी भी एक्सप्रेशन को Minimize करेंगे। ओके, और उसके बाद उससे क्या करेंगे, लॉजिक गेट डिजाइन करेंगे। तो सारा काम इसी पे डिपेंड करता है। अगर आप ये समझ गए, ये थ्योरम को दिमाग में पूरा, ये तेईस थ्योरम जो है आपके दिमाग में हर वक्त अगर है, तो आपको Digital Electronics का कोई भी Boolean expression आसानी से सॉल्व हो जाएगा और आसानी से आप Minimize करके डायरेक्ट उसको बता सकते हैं इसका आउटपुट क्या आएगा।
ओके, तो इसको ध्यान हमेशा रखिएगा कि कैसे काम करता है ये, और इसको वेरीफाई करने के लिए मैंने जैसा बताया कि ए और बी और सी कुछ भी कोई भी वेरिएबल है तो देखिए जनरली क्या रखना है, बाइनरी रखना, वन जीरो के फॉर्म में रखना, उसको वेरीफाई कर लेना, काम खत्म, और कुछ नहीं। तो ये नौवां थ्योरम जो है A into B plus C, ये क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। तो ये Distributive law कहलाता है, मतलब डिस्ट्रीब्यूट का मतलब क्या हो, ये बढ़ जाएगा, ये ए इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर ए इसके साथ, तो Distribution हो जाएगा ए का, तो ये कहलाएगा A B plus A C. Okay, तो ये नॉर्मल लॉ हम मैथमेटिक्स में भी पढ़ते हैं इस तरह का, distributive law, commutative law, associative law पढ़ा होगा आप लोग, अगर नहीं पढ़ा तो यहाँ पे भी ध्यान रखेंगे इस तरह से होता है distribution, A into B, A B plus A C हो जाएगा। या सिंपल मैथमेटिक्स भी आपका दिमाग भी यही कहता है कि मल्टीप्लाई करेंगे तो बारी बारी से यही आएगा। ओके, नेक्स्ट आया तो ए प्लस बी सी, ये इंपॉर्टेंट है। अगर ए प्लस बी सी है तो इसका Distribution कैसे होगा, ए का एक बार मल्टीप्लाई, एक का ए का एक बार एडिशन इसके साथ होगा, इंटू लिखाएगा, फिर उसके बाद ए का एक बार एडिशन इसके साथ होगा, ओके, सी के साथ। तो ये इस फॉर्म में लिखा है A plus B into A plus C. ये Digital Electronics का रूल है, जिसको कहते हैं Distribution theorum भी कहते हैं इसको, Distributive law या Distribution theorum की। ए प्लस बी सी है तो क्या लिखेंगे, A plus B into A plus C, ठीक है, ये याद रखिएगा। और अगर इसका उल्टा करेंगे इधर से तो इधर से भी ये आ सकता है, दोनों तरफ से ये वैलिड है। ओके, तो अगर मान लीजिए कोई आपको कहे कि बताइए सी प्लस डी ई, तो इसको क्या करेंगे, Distribution theorum लगाएं तो क्या हो जाएगा, C plus D into C plus E, ये है Distribution. एकदम बेसिक चीज है, बस एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो अपने आप आपको दिमाग में बैठ जाएगा और आप आगे हमेशा यूज करते रहेंगे। ये थ्योरम जो है, जो जो मैंने रेड से मार्क करके रखा उसको आपको याद रखना पड़ेगा कि ये होता है, ठीक है। और इसको वेरीफाई करने के लिए वही वन जीरो करके वेरीफाई कर सकते हैं, करके आप देख सकते हैं आगे बारी बारी से मैं हर एक थ्योरम को वेरीफाई नहीं करूंगा, मुझे, मुझे जो लगेगा कि इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो मैं वेरीफाई करूंगा। जैसे De Morgan's theorum को मैं बताऊंगा आपको अभी आगे, फिर आगे बताऊंगा Commutative law क्या है उसके बारे में थोड़ा बताऊंगा, Consensus theorum जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो बताऊंगा, ये थ्योरम के बारे में बात करेंगे, ठीक है। बाकी सारा जो है ये सब बेसिक बेसिक है, आप अपने से ट्राई करेंगे वेरीफाई कर सकते हैं। जैसे ए प्लस ए बी, फिर से हम लोग यहीं आ गए तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, ए प्लस ए बी बराबर ए है, कैसे, तो हम इसको दो तरह से वेरीफाई कर सकते हैं। क्या क्या कौन कौन तरीका लगा सकते हैं बताइए। एक तो ऊपर वाला तरीका Distribution के फॉर्म में लगा सकते हैं ऐसा करके, ठीक है, उसमें फिर वन जीरो करके करेंगे। लेकिन दूसरा तरीका क्या है, देखिए ये ए और ये है, ए कॉमन है तो हम यहाँ क्या कर सकते हैं, ए को बाहर निकाल सकते हैं, ए प्लस ए बी है तो इसमें ए कॉमन है तो हम लिख सकते हैं one plus B, A into one plus B लिख सकते हैं। ए को वैसे ही छोड़ दे, वन प्लस बी अभी हम लोग पढ़ा ऊपर में, कहाँ पढ़ा देखिए तो वन प्लस ए पढ़ा, वन प्लस ए कितना होता है, वन होता है, तो वन प्लस बी भी क्या होगा, वन होगा, यानी वन प्लस समथिंग कुछ भी करेंगे तो क्या होगा, वन होगा, यानी ये कितना हो जाएगा वन, तो ए इंटू वन कितना हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा। तो देखिए यही यहाँ थ्योरम है जिसको मैंने यहाँ पे दिखाया आपको, ग्यारहवां number theorem, A plus A B equal to क्या, ए, और इसको हम कैसे तोड़ के लिख सकते हैं, A into one plus B, और इसको क्या लिखेंगे, ए वन प्लस बी कितना होता है, वन होता है, इसलिए ए इंटू वन कितना होगा, ए। यहां तक ये थ्योरम ये आपको स्टेट करता है कि इतना बराबर इतना, ठीक है, इसमें बता दिया गया ए प्लस ए बी बराबर ए होगा, लेकिन कैसे होता है ये आगे मैंने इस तरह से एक्सप्लेन कर दिया छोटा करके कि आप समझ सकें कैसे होता है। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन है बेसिक, हर एक में वैसे ही किया, आगे मैंने इस तरह से करके एक्सप्लेन कर दिया है ताकि ये कैसे होता है आपको समझ में आ सके, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, A into A plus B बराबर भी ए होता है, ये कैसे होता है इसको ही मैंने आगे एक्सप्लेन कर दिया। देखिए A into A plus B को हम तोड़ देंगे Distributive law से तो क्या हो जाएगा, A into A plus A B हो जाएगा।
ए प्लस ए बी, अब इसको ब्रेक करेंगे, ए इंटू ए क्या होता है, अभी हम लोग ऊपर में पढ़ा ना कि ए इंटू ए, ये देखिए कहाँ गया, ए इंटू ए क्या होता है, ए होता है। सिंपली कुछ भी मल्टीप्लाई करेंगे, बोला सौ बार मल्टीप्लाई करेंगे तभी वही आएगा। तो ए इंटू ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, प्लस ए बी हो गया। अभी ए प्लस ए बी हम लोग ऊपर में पढ़ा, इसके ऊपर जस्ट देखिए ए प्लस ए बी क्या होता है, ए प्लस ए बी ए होता है, तो ए प्लस ए बी कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा, यानी इतना बराबर ये ए हो जाएगा। ठीक है, तो हर एक थ्योरम एक दूसरे पर डिपेंड कर रहा है, यानी बेसिक अगर आपको ऊपर का पता है तो नीचे का अपने आप डिराइव होता जाएगा। अगर आपको ऊपर का ही गड़बड़ है, ऊपर का ही समझ में नहीं आया तो आपको नीचे का डिराइव नहीं होगा कोई भी। तो सबसे पहला काम कीजिएगा, बेसिक जो ऊपर से ऊपर से वेरीफाई करते हुए आइएगा line by line step by step, और उसके बाद नीचे का वेरीफाई कीजिएगा। ओके, ट्राई कीजिएगा बैठ के, एकदम समझ आएगा आसानी से। अगर ना समझ में आए तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में कुछ भी पूछ सकते हैं, मैं आपको बताने के लिए तैयार हूं, मैं उसका आंसर करूंगा आई होप। ओके, इससे ज्यादा बेसिक तो कोई बता नहीं सकता क्योंकि मैं बहुत बेसिक से बता रहा हूं। और मुझे आपसे एक बात और कहना है कि अगर आपको मेरे मतलब मुझे मेरे पढ़ाने के बाद अगर आपको कुछ भी Digital Electronics में समझ में आने लगा और आपको अच्छा लगने लगा Digital Electronics, तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक एंड शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप लाइक एंड सब्सक्राइब करेंगे तो बाकी स्टूडेंट को भी बेनिफिट होगा, वो भी देखेंगे उसको, ताकि ये आगे सीरीज चलता रहे। नहीं तो यहीं मुझे स्टॉप हो जाना पड़ेगा, तो फिर आगे ये, ये चीज बंद हो जाएगा, मैं वीडियो बनाना बंद करूंगा तो फिर सारे चीज जो स्टूडेंट सीख रहे हैं वो भी, उनको भी लॉस होगा। तो आप लोग ये काम जरूर करें। चलिए ओके, मैं आगे आता हूँ। ए प्लस ए बार बी क्या हो जाएगा, सिंपली मैंने बताया कैसे हो जाएगा। ए प्लस ए बार को क्या लिखेंगे हम, देखिए A plus A bar B बराबर डायरेक्ट कह रहा है कि ये होगा ए प्लस बी, कैसे होगा ये मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ फिर से। वही चीज डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, ए प्लस ए बार एक बार हो जाएगा और ए प्लस बी एक बार हो जाएगा, हो जाएगा। ऊपर वाला थ्योरम पढ़ा ना, अभी कहाँ पढ़ा ये वाला थ्योरम, ये वाला देखिए ए प्लस बी सी बराबर A plus B into A plus C था, वैसे ही इसको कीजिए ए प्लस ए बार बी बराबर क्या हो जाएगा, A plus A bar A plus B into A plus A bar कितना होता है वन, कहाँ पढ़ा देखिए ऊपर पढ़ा A plus A bar equal to one है, तो यहाँ पे भी आएंगे तो ए प्लस ए बार बराबर क्या लिखेंगे वन, और ए प्लस बी पर one into A plus B, A plus B हो गया। ओके, मैं वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए जल्दी थोड़ा सा बताना चाह रहा हूँ। जो आपके काम का थ्योरम है मैं उसको एक्सप्लेन ज्यादा करूंगा और बाकी सब आप खुद से प्रूफ करें, बेसिक बेसिक चीजें हैं, हर बार रिपीट करना जरूरी नहीं होता। ठीक है, फोर्टीन थ्योरम को देखिए, A into A bar plus B, इसको ब्रेक करेंगे simple A into A bar plus A B, तो ए इंटू ए बार कितना होता है जीरो, ऊपर पढ़ा ना ए इंटू ए बार बराबर जीरो, सब ऊपर देखिएगा आराम से। ठीक है, ए इंटू ए बार क्या है zero, zero plus A B यानी कितना ए बी। ठीक है, वैसे ही A B plus A bar, A B bar क्या है ए हो जाएगा, कैसे ए बाहर निकाल लीजिए, बी प्लस बी बार हो जाएगा, बी प्लस बी बार वन होता है, A into one that is A. Okay, वैसे ही सिंपल ये सब सारा बेसिक है, आप करके खुद से ट्राई करके देखेंगे सारे को। ठीक है, हम आते हैं यहाँ पे Consensus theorum, Consensus theorum यहाँ मैंने लिख दिया Consensus theorum, ये क्या है ये मुझे एक्सप्लेन करना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये नया चीज है आपके लिए, बाकी सारा चीज पुराना था, इजी था। Consensus theorum में क्या होता है, कहता है ये थ्योरम कहता है ये है कि अगर किसी भी Boolean expression में एक वेरिएबल दो बार आया है, एक वेरिएबल यानी ए, देखिए ए पूरे में कितनी बार आ रहा है, एक बार दो बार आया है, बी कितनी बार आ रहा है, एक बार दो बार आ रहा है, सी कितनी बार आ रहा है, एक बार दो बार आ रहा है। तो कह रहा है कि अगर कोई Boolean expression ऐसा गिवन है आपको जिसमें हर एक वेरिएबल दो दो बार आया हो, हर एक वेरिएबल दो दो बार, मैंने यहाँ पे शॉर्टकट में लिख दिया each variable repeated two times, One in the complement form and another in the uncomplemented form. कह रहा है कि अगर ऐसा हो कि हर वेरिएबल जो देख रहे हैं, जितना कितना टोटल वेरिएबल कितना है इसमें, तीन है, ए बी सी, और हर एक वेरिएबल कितनी बार आया, दो बार आया है। देखिए ए भी दो बार आया, बी भी दो बार आया, सी भी दो बार आया। तो ऐसे एक्सप्रेशन में हम सबसे पहला चीज ये देखेंगे कि कौन सा वेरिएबल है जो एक बार कंप्लीमेंट आया और एक बार अनकम्प्लीमेंट आया, ठीक है। या तो ऐसा होगा या फिर देखेंगे कि ऐसा वेरिएबल जो चेंज ही ना हुआ हो, एक, मतलब कोई एक ही होगा ऐसा। देखिए इसमें देखिए A B A bar B, तो ए को देखेंगे ध्यान से तो ए चेंज हो रहा है, एक बार ए एक बार ए क्या कॉम्प्लीमेंट फॉर्म में है और एक बार क्या है अनकॉम्प्लीमेंटेड फॉर्म में, दिखाई दे रहा है। बाकी बी सेम है, चेंज नहीं हुआ, सी भी सेम है, चेंज नहीं हुआ, तो कौन चेंज हो रहा है, सिर्फ ए चेंज हो रहा है। एक बार ये कॉम्प्लीमेंट में है, एक बार ये बिना कॉम्प्लीमेंट के है। तो क्या होगा, Consensus theorum ये कहता है कि अगर ऐसा कोई एक्सप्रेशन है जिसमें एक वेरिएबल चेंज कर रहा है, कॉम्प्लीमेंट से अनकॉम्प्लीमेंट हो रहा है, बाकी कोई चेंज नहीं कर रहा है, तो सिर्फ वही वेरिएबल का कॉम्बिनेशन रहेगा जो चेंज कर रहा है, बाकी एलिमिनेट हो जाएगा। तो कौन कौन रहेगा, जिसमें जिसमें ए है, तो ए इसमें है, ए इसमें है, क्योंकि यही ना चेंज कर रहा है, तो ए वाला पेयर सिर्फ रहेगा, बाकी जो चेंज नहीं कर रहा वो हट जाएगा। तो बीसी क्या हो जाएगा, इसकी हट जाएगा, A B plus A bar C हो जाएगा आंसर, बी सी क्या हो जाएगा, हट जाएगा, यही है A B plus A bar C. ये Consensus theorum कहता है। सिमिलरली ये आप प्रोडक्ट के फॉर्म में देखा, यानी स्वैप फॉर्म में देखा, ये पॉस फॉर्म में अगर आप देखेंगे तो स्वैप फॉर्म का, स्वैप और पॉस का मैं अलग से एक वीडियो बनाया हुआ हूँ, वो देखेंगे आप लोग तो उसमें मिल जाएगा आपको स्वैप फॉर्म में क्या होता है, पॉस फॉर्म में क्या होता है, ठीक है। तो ये क्या मल्टीप्लाई फॉर्म में, तो यहाँ अगर हम एडिशन के फॉर्म में करें A plus B, A bar plus C, B plus C, same उसी को देखिए क्या बीच में यहाँ मल्टीप्लीकेशन था, यहाँ एडिशन, यहाँ एडिशन था, यहाँ मल्टीप्लीकेशन हो गया, वही चीज है ऊपर वाला, इसमें भी सेम अप्लाई होगा। क्या हो रहा है, ए ही चेंज कर रहा है, एक बार ए है, एक बार ए बार हो जा रहा है, बाकी तो सेम है, बी सेम है, सी सेम है। तो इसमें क्या हो जाएगा कि इसका आउटपुट क्या लिखाएगा, यही दोनों लिखाएगा, A plus B, A bar plus C. Okay, तो ये दो थ्योरम कहलाएगा Consensus theorum, या तो मल्टीप्लीकेशन फॉर्म में, स्वैप फॉर्म में या पॉस फॉर्म में, दोनों में ये आउटपुट ये होगा। और मान लीजिए ए ना चेंज करता, बी चेंज करता, तो कौन कौन आउटपुट लिखते हैं, ये वाला और ये वाला। अगर मान लीजिए यहाँ पे बी बार रहता और यहाँ बी रहता और ए वैसे ही रहता, यहाँ पे ए ही रहता, ठीक है, ए चेंज ना करता, सिर्फ बी चेंज करता, तो हम बी वाला आउटपुट लिखते हैं। लिखते क्या लिखते हैं, A B bar plus B C, ठीक है, बात समझ में आ रहा है। कोई भी वेरिएबल जो चेंज करेगा सिर्फ एक ही चेंज करेगा, तो वही जो चेंज कर रहा है उसी के आउटपुट को, उसी के कॉम्बिनेशन को आउटपुट में लिखेंगे, बाकी जो चेंज नहीं कर रहा उसको एलिमिनेट कर देंगे। ओके, ये था Consensus theorum, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, बहुत ज्यादा आपको Digital Electronics में देखने को मिलेगा। आइए आगे जो इंपॉर्टेंट थ्योरम वो है De Morgan's theorem. De Morgan's theorem बहुत ईजी है, लेकिन बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये, डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव में बहुत ज्यादा ये पूछा जाता है। वो क्या होता है De Morgan theorem, A into B into C के फॉर्म में है, यानी ऐसा कोई वेरिएबल अगर मान लीजिए मल्टीप्लाई होता जा रहा है और सबके ऊपर एक ओवर कॉम्प्लीमेंट है, मतलब पूरा प्रोडक्ट के फॉर्म में वेरिएबल ढेर सारा हो सकता है, एन तक हो सकता है। ओके, बढ़ाते जाइए, into B into C into D into E, so suppose चलते जाइए, सबके ऊपर एक बार बार है कंप्लीट होल बार। तो ये क्या कराएगा, ये De Morgan's theorum कहता है कि जब हम इसका आउटपुट देखेंगे तो ये किस फॉर्म में हो जाएगा, हर एक वेरिएबल के ऊपर individual bar plus B bar plus C bar plus D bar so on चलता रहेगा। अगर दो रहता तो क्या कहते हैं, ए इंटू बी का बार रहता तो क्या लिखते हैं, A bar plus B bar. तीन है इसलिए तीन बार लिखा, चार रहता है तो चार लिखते हैं, A bar plus B bar plus C bar plus D bar. ठीक है, ये तो सब सिंपल है। इंटू वाला क्या हो गया, प्लस में हो गया और हर एक के ऊपर कंप्लीमेंट इंडिविजुअल आ गया।
सिमिलरली यहाँ देखिए हर एक के ऊपर क्या है, एक सब प्लस में है और कंबाइंड रूप से एक बार है, तो इसमें क्या हो जाएगा, अभी हम लोग देखा था इंटू में था तो प्लस में हो गया, यहाँ प्लस में तो इंटू में हो जाएगा। यही चीज सेम एक दूसरे का क्या है अपोजिट दिखाई दे रहा है। यहाँ इंटू में था बीच बीच में इंटू इंटू इंटू, तो डॉट डॉट में क्या हो गया, सब प्लस प्लस कन्वर्ट हो गया, और यहाँ प्लस और सब क्या हो जाएगा, इंटू इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा, डॉट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हो जाएगा A bar into B bar into C bar. अगर दो रहता वेरिएबल तो क्या लिखा था, ए प्लस बी का होल कॉम्प्लीमेंट अगर रहता तो लिखते हैं A bar into B bar, अगर चार रहता तो क्या लिखते हैं, A bar into B bar into C bar into D bar. Okay, तो ये आसा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, याद रखिएगा, इसका नाम है De Morgan's theorum, बहुत ज्यादा यूज होने वाला थ्योरम है। आगे आते हैं commutative law and associative law. ये मैथ में पढ़ा होगा आप लोग, commutative law basic, A plus B क्या होता है, बराबर होता है बी प्लस ए के, ए इंटू बी क्या होता है, बी इंटू ए के बराबर होता है, ये Commutative law होता है। ओके, ये एकदम सिंपल सा थ्योरम है, ये तो बहुत बड़ा आप रिपीट कर चुके हैं। जो नया था आपके लिए कॉन्सेंसस था, डिमॉर्गन्स था, और ऊपर में जो पढ़ा डिस्ट्रीब्यूटिव था। Associative law क्या होता है, A plus B plus C, ये भी पढ़ा होगा मैथ में, ए प्लस इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी अगर ये दोनों एक साथ है, अभी हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों को ए प्लस बी को साथ रख सकते हैं, या फिर सारे का ब्रैकेट हटा दें, ऐसे तीनों एक ही चीज है, ठीक है, यानी ऐसे लिखें चाहे ऐसे लिखें चाहे ऐसे लिखें, Boolean expression एक ही कहलाएगा। ओके, ऊपर में वही चीज है, चाहे इस तरह से लिखें चाहे इस तरह से लिखें, बात एक ही है, ये लिखें इस तरह से चाहे इस तरह से, बात एक है। इस लॉ को कहते हैं Commutative law और इस लॉ को कहते हैं Associative law. ये इंटू के फॉर्म में, ये प्लस के फॉर्म में, तो ये सॉप कहलाता है, एक सॉप कहलाता है, एक पॉस कहलाता है। तो हम सॉप पॉस का अलग से वीडियो बनाएंगे, उसमें इस चीज को बारी बारी से एक्सप्लेन करेंगे आपको, वहां भी आप देखेंगे। फिलहाल आपको मैंने जो, जो ये बताया पूरा Boolean Algebraic theorum, ये सारा थ्योरम आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम इंपॉर्टेंट है, आपके कॉन्सेप्ट व्यू से, यानी कि आप Digital Electronics का अगर आप अपने पास कॉन्सेप्ट रखना चाहते हैं, कुछ अच्छा कॉन्सेप्ट, तो ये थ्योरम आप अपने दिमाग में हर वक्त रखिए। I hope आपको Digital Electronics बहुत ईजी लगने लगेगा। Okay, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।